Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू class 12 हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे वो cbse बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर सब्जेक्ट हर क्लास के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो आज की वीडियो में हम करेंगे NCERT solution chapter number 2 human reproduction के। तो इस, अ, वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 1 टू 11। क्लियर है? तो चलिए, आर यू गाइज रेडी? चलिए। ओ, पहले ही फिल इन द ब्लैंक्स, मम बचपन की याद आ गई मैम, क्या कर दिया आपने ये तो। चलिए तो जल्दी से fill in the blanks fill कर दीजिए। ह्यूमन रिप्रोड्यूस, ह्यूमन कैसे रिप्रोड्यूस करता है? ई सेक्सुअली या सेक्सुअली? जल्दी कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए, सेक्सुअली करता है या ई सेक्सुअली? तो ह्यूमन कैसे रिप्रोड्यूस करता है जल्दी बताइए। सेक्सुअली कैसे करता है? सेक्सुअली। क्या क्लियर है? वहीं पर हम बात करते हैं B, question number B, human are oviparous, viviparous और ओवीवीपैरस। तो मैम ये क्या होता है, हमें तो कुछ समझ नहीं आया। ओवीपैरस का मतलब होता है क्या ह्यूमन जो है वो अंडे देते हैं, जैसे मुर्गी अंडे देती है, क्या ह्यूमन भी अंडे देते हैं? तो अगर आपको ये लग रहा है तो ओके, आंसर आपका ये हो जाएगा। वीवीपैरस, वीवीपैरस का मतलब बच्चे देते हैं, है ना, मतलब बच्चे को रिप्रोड्यूस करते हैं, बर्थ देते हैं। क्या हम वीवीपैरस है? क्या हम ओवीवीपैरस है? मतलब हम बच्चे भी देते हैं और हम अंडे भी देते हैं, क्या हम ऐसे हैं? तो आप जल्दी बताइए कि हम क्या हैं, जल्दी बताइए हम क्या हैं। मेरे हिसाब से तो हम वीवीपैरस हैं। हम क्या है? वीवीपैरस। क्या सही है? हम क्या है? वीवीपैरस। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, fertilization is blank in the human, है ना। तो फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है या एक्सटर्नल होता है? इंटरनल का मतलब होता है बॉडी के अंदर होता है फर्टिलाइजेशन, या एक्सटर्नल मतलब बॉडी से बाहर होता है। तो आप बताइए फर्टिलाइजेशन ह्यूमंस में कहाँ होता है, बॉडी के अंदर होता है या बॉडी के बाहर? इसमें तो आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो जल्दी बताइए क्या आंसर होगा? इंटरनल। इसका आंसर क्या होगा जल्दी बताइए? इंटरनल।
ठीक है, नेक्स्ट है D for Delhi, male and female gametes are. तो मेल गैमीट और फीमेल गैमीट मतलब स्पर्म और ओवम की प्लॉइडी हैप्लॉइड है ये या डिप्लॉइड है, मतलब इसमें एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं या two N number of chromosomes होते हैं। अगर मैं बात करूं ह्यूमन बॉडी जो होती है, ह्यूमन का जो सेल होता है उसमें 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। कितने होते हैं? 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। तो हमारी जो बॉडी है हम क्या है? डिप्लॉइड है। हम क्या है? डिप्लॉइड है। तो हमारे जो गैमीट है मतलब हमारे स्पर्म और जो ओवम है वो कैसे होंगे? डिप्लॉइड ही होंगे या हैप्लॉइड होंगे? जल्दी बताइए क्या होंगे? तो वो तो क्या होंगे? हैप्लॉइड। मतलब क्या होंगे? हैप्लॉइड। मतलब हमारे जो स्पर्म और ओवम है उसमें कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम होंगे? 23 क्रोमोसोम्स होंगे। कितने होंगे? 23 क्रोमोसोम्स। क्या क्लियर है? चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ई, जाइगोट इज। जाइगोट कैसा होता है? डिप्लॉइड होता है या हैप्लॉइड? तो जाइगोट कब बनता है जल्दी बताइए। जाइगोट कब बनता है? जब फ्यूजन होता है, जब फर्टिलाइजेशन होता है। किसका? गैमीट का। मतलब स्पर्म और ओवम जब फर्टिलाइज करते हैं, स्पर्म और ओवम प्लस ओवम है ना, ये जब फर्टिलाइज करते हैं तो इन दोनों का रिजल्ट क्या बनता है? जाइगोट। क्या बनता है? जाइगोट। और स्पर्म कैसा होता है? एन मतलब हैप्लॉइड। ओवम भी कैसा होता है? हैप्लॉइड। तो हैप्लॉइड हैप्लॉइड फ्यूज करेंगे तो जाइगोट कैसा बनेगा? डिप्लॉइड। कैसा बनेगा? डिप्लॉइड। तो यहां पर क्या होगा जल्दी बताइए? यहां पर होगा डिप्लॉइड। क्या क्लियर है इतना? जल्दी बताइए क्या इतना क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आगे बढ़ सकते हैं क्या? अब देखिए नेक्स्ट है, इसका हो गया क्या, इसका आंसर क्या आएगा? ह्यूमन रिप्रोड्यूस सेक्सुअली। फिर देखिए ह्यूमन आर विविपेरस, मतलब हम क्या देते हैं? बच्चे को जन्म देते हैं। फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल, है ना, हमारी बॉडी के अंदर होता है फर्टिलाइजेशन, ना कि बाहर। बताइए कहाँ पर होता है? ओविडक्ट या फैलोपियन ट्यूब के किस रीजन में? एम्प्यूला रीजन में, ठीक है। Male and female gametes are haploid, zygote कैसा होता है? डिप्लॉइड, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट है the process of release of ovum from mature follicle is called, है ना। तो ओवम का रिलीज होना किससे? मैच्योर फॉलिकल से क्या कहलाता है? कौन सी प्रोसेस कहलाती है? जल्दी बताइए। मैंने जब मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ाई थी तो वहां पे डिस्कस किया था इसके बारे में, बताइए कौन सी साइकिल होती है, जल्दी कमेंट कीजिए। ओव्यूलेशन, यहाँ पर कौन सी प्रोसेस होती है? ओव्यूलेशन।
तो यहाँ क्या होगा? ओव्यूलेशन। क्या क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है ovulation is induced by a hormone called. कौन से हार्मोन के पीक आने पर ओव्यूलेशन होता था? जल्दी बताइए, कौन से हार्मोन का पीक आता था जब ओव्यूलेशन होता था? जल्दी बताइए। एल एच क्या आता था? एल एच कौन आता था? एल एच। एल एच का मतलब ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन। क्लियर है? ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन जो होता है वही क्या कराता था, वही रिस्पॉन्सिबल था किसके लिए? जल्दी बताइए, वही रिस्पॉन्सिबल था ओव्यूलेशन के लिए। क्या क्लियर है? चलिए, जैसे हम क्या कहते थे, L H surge. L H surge जब आता है तब क्या होता है? ओव्यूलेशन होता है। क्या क्लियर है? अब देखिए, the fusion of male and female gamete is called. अब भी बताया क्या होता है, मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूजन होता है तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? जल्दी बताइए। फर्टिलाइजेशन। क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन। क्या इतना क्लियर हुआ? तो इसे हम क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन। अब देखिए फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस, मतलब देखिए ऊपर क्वेश्चन पूछ रहे हैं, नीचे उसका आंसर दे रहे हैं, है ना। देखिए यहाँ पर ओव्यूलेशन के बारे में पूछा है, यहाँ ओव्यूलेशन बोल दिया, यहाँ फर्टिलाइजेशन के बारे में पूछ रहे हैं, यहाँ फर्टिलाइजेशन बोल दिया। फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस इन, कहाँ होता है फर्टिलाइजेशन, कहाँ होता है? जल्दी बताइए। फैलोपियन ट्यूब में। कहाँ पर? फैलोपियन, फैलोपियन, या मैं क्या बोल दूं, फैलोपियन ट्यूब, या मैं बोल सकती हूँ ओविडक्ट। क्या बोल सकती हूँ? ओविडक्ट। और अगर पूछूं इसके भी किस रीजन पे होता है तो कौन से रीजन? एम्प्यूला, एम्प्यूलरी रीजन। क्या क्लियर है? तो कुछ भी पूछ ले आपसे, आप बता पाओगे क्या? क्या आप आंसर कर पाओगे? जल्दी बताइए। मेरे स्टूडेंट से आंसर तो कर देंगे। चलिए, zygote divides to form a which is implanted in the uterus. ठीक है, जाइगोट क्लीवेज जब करता है तो क्या बनाता है? अब देखिए बहुत सारी, अब जो क्लीवेज होता है तो आपको मोरुला बनता है, ब्लास्टुला बनता है, ठीक है, गैस्ट्रुला बनता है। अब ये अलग-अलग चीजें बनती है क्लीवेज होने पर, बट किसका इम्प्लांटेशन होता है, किस स्टेज में इम्प्लांटेशन होता है, तो जल्दी बताइए किस स्टेज में होता है, आंसर कीजिए। मैम ब्लास्टोसिस्ट, किसमें? ब्लास्टोसिस्ट किसमें होता है इम्प्लांटेशन? जल्दी बताइए। ब्लास्टोसिस्ट में। क्या क्लियर है? तो ब्लास्टोसिस्ट याद है आपको? ब्लास्टोसिस्ट कैसी होती थी जल्दी बताइए। ब्लास्टोसिस्ट कैसी होती थी? ब्लास्टोसिस्ट कैसी होती थी जल्दी बताइए।
ऐसा स्ट्रक्चर होता था, ठीक है। ये सेल्स होते थे जिन्हें हम क्या बोलते थे? ट्रोपोब्लास्ट सेल। क्या बोलते थे? ट्रोपोब्लास्ट। तो ये थे अपने ट्रोपोब्लास्ट, ठीक है। उसके अलावा ये थे आपके इनर सेल मास। ये क्या थे? इनर सेल मास, या हम इन्हें क्या और बोल सकते हैं? स्टेम सेल। तो ये थे इनर सेल मास, जो कि किसको बनाएगा? एम्ब्रियो को। और यहाँ पर जो फ्लूइड भरा हुआ था इसे हम क्या कहते थे? जल्दी बताइए। ब्लास्टोसील। क्या बोलते थे? ब्लास्टोसील। क्या क्लियर है? और ये पूरे स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं? ब्लास्टोसिस्ट। क्या बोलते हैं? ब्लास्टोसिस्ट। क्या क्लियर है? चलिए, तो इतना क्लियर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर के है, मतलब fill in the blanks के, the structure which provide a vascular connection between the foetus and uterus is called the. ये अभी मैंने लास्ट टू लास्ट क्लास में पढ़ाया है, जल्दी बताइए क्या होता है? यूटरस जो है उसमें और किसमें, फीटस में जो वेस्कुलर कनेक्शन होता है उसे हम क्या बोलते हैं? जल्दी बताइए, कमेंट करिए, जल्दी जल्दी कमेंट करिए। इसे हम बोलते हैं प्लेसेंटा। क्या बोलते हैं? प्लेसेंटा। स्ट्रक्चरल यूनिट है ना प्लेसेंटा। तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा? प्लेसेंटा। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आगे बढ़े। अब देखिए क्या है ओव्यूलेशन, क्या है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन जिसे हम क्या बोलते हैं? एलएच बोलते हैं। क्या है fusion of male and female gamete को हम क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन। क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है? एम्प्यूला ऑफ द ओविडक्ट या फैलोपियन ट्यूब, क्या बोल दिया मैंने। Then zygote divides to form blastocyst, है ना, और इसी का क्या होता है? इम्प्लांटेशन। आप देखिए ये क्या होता है? स्ट्रक्चरल यूनिट जो कि कनेक्शन है किसके बीच में? फीटस या यूटरस के बीच में। कैसा है? वेस्कुलर कनेक्शन है। वेस्कुलर कनेक्शन का मतलब यहाँ पर क्या होती है? वेसल्स होती है, ब्लड वेसल्स होती है। क्या क्लियर है? तो इसका आंसर क्या है? प्लेसेंटा। आप देखिए draw a label diagram of male reproductive system. क्या आप लेबल डायग्राम बना पाओगे किसका? मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। तो पहले तो इमेजिन करते हैं कि कुछ यूरिनरी ब्लैडर जैसा होता है, उससे निकलता है यूरेथ्रा, यहाँ पे दोनों साइड ओवरी होती है, ओवरी से निकलता है एक स्ट्रक्चर, है ना, निकल रहा है जिसको हम वास इफ्रेंशिया बोल रहे हैं। वासा इफ्रेंशिया से फिर एपिडाइडमिस, फिर क्या है? वास डिफरेंस, और वास डिफरेंस जो है वो कहाँ पर ओपन हो रही है जल्दी बताइए। वो सेमिनल वेसिकल्स का कनेक्शन प्लस वास डिफरेंस का कनेक्शन बनाता है क्या?
इजैकुलेटरी डक्ट क्या बनाता है? इजैकुलेटरी डक्ट। दो सेमिनल वेसिकल्स है, यहाँ पर एक प्रोस्टेट ग्लैंड है, उसके जस्ट नीचे बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड है। क्लियर है? फिर क्या है? एक्सटर्नल जेनिटिलिया, जिसे हम क्या कहते हैं? पेनिस। क्या कहते हैं? पेनिस। पेनिस का लास्ट जो पॉइंट है जिसे हम क्या बोलते हैं, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए क्या बोलते हैं? Glans penis. क्या बोलते हैं? Glans penis. और ग्लैंस पेनिस में एक एक्सटर्नल ओपनिंग होती है जिसे हम बोलते हैं यूरेथ्रल मीटस। क्या बोलते हैं? Urethral meatus. और ये जो पूरा पार्ट है एक फोल्डेड स्किन से कवर रहता है, जिस स्किन को हम क्या बोलते हैं? फोर स्किन या प्रीप्यूस। क्या बोलते हैं? फोर स्किन या प्रीप्यूस। क्या इतना क्लियर हुआ? पूरा समझ में आया? तो चलिए, I hope आपको दिख गया होगा ये डायग्राम। क्या समझ में आया? तो ये क्या है आपका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। चलो हम लेबलिंग करते हैं इसमें। ये क्या हो गया? टेस्टिस। क्या हो गया? टेस्टिस। ठीक है। ये क्या हो गया? वासा एफ्रेंशिया। क्या हो गया? वासा इफ्रेंशिया। वैसे दिखता नहीं है वासा एफ्रेंशिया इसमें। ये क्या हो गई? एपिडाइडमिस। क्या हो गई? एपिडाइडमिस। ठीक है। ये क्या हो गया? Vas deferens. ये क्या हो गया आपका? वास डेफरेंस। ठीक है, ये वास डिफरेंस हो गया। उसके बाद ये क्या है? ये है यूरिनरी ब्लैडर। क्या है? यूरिनरी ब्लैडर, जहां पर क्या इकट्ठी होती है, क्या स्टोर होती है? यूरिन। तो ये हो गया यूरिनरी ब्लैडर। क्या क्लियर है? उसके बाद मैम यहाँ देखिए ओपन हो गई किसकी? दोनों की। यहाँ पर ओपनिंग हुई, तो ये पार्ट है क्या? इजैकुलेटरी लेटरी डक्ट। क्या है? इजैकुलेटरी डक्ट। क्लियर है? इसके अलावा ये पिंक वाले जो आपको दिख रहा है ये क्या है? ये है, जल्दी बताइए, ये है सेमिनल वेसिकल। सेमिनल वेसिकल। क्या क्लियर है? कितनी होती है? पेयर में होती है, तो ये क्या होती है? पेयर में। ठीक है, तो ये क्या होती है? पेयर। अब उसके बाद ये क्या है? ये है प्रोस्टेट ग्लैंड। ये क्या है? Prostate gland. क्या क्लियर है? ये कैसी होती है? सिंगल। ये कैसी होती है? सिंगल। ठीक है, उसके बाद ये क्या है? ये जो दिख रही है आपको, ये क्या है? ये है bulbo urethral gland. Bulbo urethral ग्लैंड, ठीक है, ये भी कितनी होती है? पेयर में। इसको और क्या बोलते हैं? काउपर्स ग्लैंड। क्या बोलते हैं? Cowper's gland. तो ये भी कितनी होती है? पेयर में होती है, मतलब दो होती है। क्या क्लियर है? चलिए उसके बाद, उसके बाद ये जो वाइट वाला है ये क्या है? यूरेथ्रा। क्या है? यूरेथ्रा, जिसमें क्या होती है? यूरिन प्लस सीमेन। क्लियर है? चलिए उसके बाद ये वाला पार्ट जो है ये क्या है? पेनिस। क्या है? पेनिस। तो ये क्या है? पेनिस। पेनिस क्या होता है? एक्सटर्नल जेनिटेलिया। क्या होता है? एक्सटर्नल जेनिटेलिया। क्या क्लियर है? देखिए इसका ये पार्ट, इसको हम क्या बोलते हैं? ये वाला जो पार्ट है इसे हम क्या बोलते हैं? ग्लैंस पेनिस। क्या बोलते हैं? ग्लैंस पेनिस। क्या क्लियर है? चलिए ये जो आपको ओपनिंग दिख रही है इसे हम बोलते हैं यूरेथ्रल मीटस। क्या बोलते हैं? यूरेथ्रल मीटस। क्या बोलते हैं? यूरेथ्रल मीटस। और ये जो स्किन दिख रही है आपको, क्या दिख रही है? स्किन। इस स्किन को बोलते हैं फोर स्किन। क्या बोलते हैं? फोर स्किन या प्रीप्यूस, या प्रीप्यूस। क्या क्लियर है? फोर स्किन या प्रीप्यूस। क्या समझ में आया? तो ये आपका पूरा डायग्राम हो गया किसका? मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। किसका? मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। क्या क्लियर है? क्या समझ में आया? क्या समझ में आया या नहीं? चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। आगे बढ़े, देखिए इसका हो गया ड्रॉ लेबल डायग्राम हो गया मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। क्या आगे बढ़े? अब देखिए ये अपन ने हो गया है। अब क्या है? Draw a label diagram of female reproductive system. Clear है? तो अब हम किसका बनाएंगे? फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का बनाएंगे। चलिए तो बनाते हैं। ठीक है, ये मैं थोड़ा सा छोटा बना रही हूँ ना।
ये क्या हो गई आपकी प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, जिसे हम क्या कहते हैं, ओवरी। क्यों बोल रहे हैं इसे प्राइमरी सेक्स ऑर्गन? क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये किसका फॉर्मेशन कर रहा है, जल्दी बताइए। ये फॉर्मेशन कर रहा है गैमीट्स का, इसलिए हम इसे क्या बोल रहे हैं, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। क्या बोल रहे हैं, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। क्या क्लियर है, क्या क्लियर है, क्या क्लियर है, समझ में आया कि नहीं, जल्दी बताइए। तो यहाँ पर देखिए, ये जो रीजन है, ये जो रीजन है इसे बोलते हैं फंडस रीजन। क्या बोलते हैं, फंडस। ठीक है, ये क्या है, फंडस रीजन। किसका फंडस रीजन, यूट्रस का। ये हो गया फंडस, क्लियर है। वहीं पर अगर मैं बात करूं किसकी, चलो इसकी और भी वो बना दूं क्या, अभी इतना ही देखते हैं ना, अंदर एक लेयर बना देती हूँ। चलिए, तो ये आपकी रेड वाली क्या हो गई, ये हो गई आपकी ओवरी। क्या हो गई, ओवरी। ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन इस फिम्ब्रे, क्या बोलते हैं इसको, फिम्ब्राए। ये क्या हो जाएगा आपका, इनफंडिबुलम। ये क्या है, इनफंडिबुलम। ठीक है, तो ये क्या है, इनफंडिबुलम। क्या क्लियर है। ये देखिए थोड़ा सा वाइडर रीजन जो दिख रहा है आपको, ये क्या है, ये वाइडर रीजन जो है ये है एम्प्यूला। क्या है, एम्प्यूला। क्या क्लियर है। वहीं पर ये क्या है, ये है इस्थेमस। क्या है, इस्थेमस। तो ये है इस्थेमस। ठीक है, तो ये तीनों जो है, ये जो तीनों है, मतलब इवन ये, ये सब मिलकर क्या बनाते हैं, फैलोपियन ट्यूब। किसके पार्ट है ये, फैलोपियन ट्यूब के पार्ट है। क्या क्लियर है। ओवरी क्या हो गई आपकी, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। क्यों, क्योंकि ये क्या बनाती है, जल्दी बताइए, गैमेट बनाती है। तो ओवरी क्या हो गई आपकी, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। क्या इतना क्लियर है। तो ओवरी क्या हो गई आपकी, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। ठीक है, ये क्या है, यूटरस। क्या है, यूटरस। और यूटरस की ये कौन सी वाली पार्ट है, बॉडी। क्या है, बॉडी। क्लियर है। तो मैं ब्रैकेट में लिख दूं, ये क्या है, यूटरस बॉडी। क्या क्लियर है। चलिए उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद ये देखिए, ये वाला जो रीजन है ये क्या हो जाएगा? सर्विक्स। क्या हो जाएगा? सर्विक्स। ठीक है, तो ये हो गया आपका सर्विक्स, ये हो गया वेजाइना, और ये जो है यहाँ पर प्रेजेंट होती है क्या? हाइमन। क्या प्रेजेंट है ये? हाइमन। क्या क्लियर है? पक्का समझ में आया? इधर समझ में आ गया? तो ये पूरा जो स्ट्रक्चर है आपका, ये किसका है? ओवरी का स्ट्रक्चर। ये रेड रेड जो बनाई है मैंने, ये क्या बनाई है? लेयर बनाई है या वॉल बनाई है किसकी? एंडोमेट्रियम वॉल। कौन सी? एंडोमेट्रियम। और भी होती है क्या? हाँ बिल्कुल होती है। कौन कौन सी होती है? तो इसकी और कौन कौन सी वॉल होती है? और होती है इसकी पेरीमेट्रियम और मायोमेट्रियम। ठीक है, तो सपोज मैं यहाँ पर बना दे रही हूँ, ये क्या है? मायोमेट्रियम। क्या है? मायोमेट्रियम। ठीक है, तो ये हो गई कौन सी? मायोमेट्रियम। ठीक है, यहाँ तक नहीं होगी। ठीक है, तो देखिए ये क्या हो जाएगी? मायोमेट्रियम। ये दिख रही है, ये कौन सी हो जाएगी? मायोमेट्रियम, मतलब मिडिल। और उसके बाहर कौन सी हो जाएगी? उसके बाहर होगी, जल्दी बताइए, उसके बाहर होगी पेरीमेट्रियम। कौन सी होगी? ग्रीन वाली कौन सी होगी? पेरीमेट्रियम। क्या क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका फटाफट। चलिए जल्दी से रफ डायग्राम बनाया अपन ने, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। चलिए आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। हम आगे बढ़ सकते हैं क्या? चलिए ले लिया स्क्रीनशॉट, जल्दी बताइए आगे बढ़े। अब देखिए ये तो अपना हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्थ बोल रहे हैं write two major functions each of testis and ovary. ठीक है, तो ओवरी और टेस्टिस के दो मेजर फंक्शंस बताने आपको, जल्दी बताइए। तो पहला तो हम इन्हें दोनों को क्या बोलते हैं? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Primary sex organ. तो इसी से आपको आंसर मिल जाएगा। क्या आंसर मिल जाएगा कि मैम अगर प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है मतलब ये किसका फॉर्मेशन करेंगे? जल्दी बताइए किसका फॉर्मेशन करेंगे? गैमीट का। किसका? गैमीट का। तो पहले तो हो जाएगा गैमीट फॉर्मेशन। क्या हो जाएगा?
गैमीट फॉर्मेशन, मतलब क्या बनाना, स्पर्म एंड ओवम। तो यहाँ पे ब्रैकेट में लिख ले स्पर्म एंड ओवम। और क्या करेंगे बताइए, male and female hormones produce करेंगे। क्या करेंगे, produce male and female hormone, produce, produce male and female hormone. क्या क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट। मैंने शॉर्ट में आपको समझा दिया है क्या क्या करते हैं, गैमीट फॉर्मेशन करते हैं and male and female hormone को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। मेल हार्मोन जैसे एंड्रोजन, टेस्टोस्टेरोन हो गया, फीमेल एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन हो गया। क्या क्लियर है, समझ में आया? तो आगे बढ़ सकते हैं। चलिए अब देखिए क्या बोलते हैं। Testis, the process of spermatogenesis produce sperm through the seminiferous tubules. पहला पॉइंट हो गया, वही वाला बात कि हाँ किसको बनाना है, स्पर्म को बनाना है, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस। दूसरा, testosterone the male sex hormone is secreted by the Leydig cell. जो लेडिग सेल होते हैं वो कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर। ठीक है, तो दो काम हो गए, मतलब मेल हार्मोन को बनाना एंड मेल गैमीट का फॉर्मेशन, किसका, टेस्टिस का। वहीं पर ओवरी की बात करें तो process of oogenesis, ovaries produce होगा, है ना। ओवरी क्या प्रोड्यूस कर रही है, ओवा। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, ऊजेनेसिस या ओवम बोल रहे हैं ना, ओवा या ओवम, क्लियर है, या एग बोल दूं मैं। और इस प्रोसेस को जिसके थ्रू क्या बनता है, ओवा बनता है या एग बनता है या ओवम बनता है, उसे हम क्या बोलते हैं, ऊजेनेसिस। तो ऊजेनेसिस प्रोसेस है जिसके थ्रू फीमेल गैमीट बनते हैं। क्या क्लियर है? अब देखिए और क्या, फीमेल हार्मोन जैसे कि progesterone and estrogen, the female sex hormone are secreted, है ना। तो ओवरी जो होती है वो क्या सिक्रीट करती है, फीमेल सेक्स हार्मोन जैसे कि एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन। क्या मैंने यही बोला था, क्या मैंने कुछ अलग बोला? बस शॉर्ट में बोल दिया था। चलिए तो ये हो गया आपका, आगे बढ़ सकते हैं क्या? स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। आगे बढ़े क्या, आपकी परमिशन है क्या? चलिए, describe the structures of seminiferous tubule. Okay ma'am, आपने पढ़ाया था, हम थोड़ा सा इमेजिन करने की कोशिश कर रहे हैं कि टेस्टिस होता है और ईच टेस्टिस में 250 कंपार्टमेंट्स होते हैं जिसे हम टेस्टिकुलर लोब्यूल्स बोलते हैं, और हर एक लोब्यूल के अंदर 1 to 3 highly coiled structures present होते हैं जिसे हम सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कहते हैं।
क्या इतना क्लियर है? और यही सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को हम यहाँ पर बनाते हैं। चलिए, तो ये सपोज क्या हो गया हमारा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, क्या हो गया? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। तो ये हो गया हमारा क्या? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। और इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के इनर साइड प्रेजेंट होते हैं दो टाइप के सेल। क्या होते हैं? दो टाइप के सेल, जिसे हम क्या बोलते हैं? जल्दी बताइए, क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं जल्दी बताइए। इन्हें हम बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया एंड सर्टोली सेल। क्या बोलते हैं? Spermatogonia and Sertoli cell. तो स्पर्मेटोगोनिया क्या है? जर्म सेल है, मेल जर्म सेल है, जो कि किसको बनाएंगे? स्पर्म को बनाएंगे। और सर्टोली सेल जो होती है स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस के दौरान पर इन स्पर्म को, डेवलपिंग स्पर्म को क्या प्रोवाइड करती है? न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती है, नरिशमेंट प्रोवाइड करती है। क्या क्लियर है? इतना समझ में आया? चलिए, तो इतना क्लियर है या नहीं जल्दी बताइए। अब देखिए, seminiferous tubules are found in the testicular lobules. क्या मैंने कुछ अलग बोला? जल्दी बताइए, क्या कुछ अलग बोला मैंने? And are highly coiled structure, यही बोला था कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जो होते हैं वो कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर। और ये कैसे होते हैं? हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर होते हैं। क्लियर है? It is here that the production of sperm in the testis occur. यहीं पर क्या होते हैं? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर ही क्या होते हैं? स्पर्म फॉर्मेशन होता है, मतलब स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस होती है। यही सब बातें तो मैंने बोली है। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में क्या होती है? लाइनिंग होती है किसकी? जर्मिनल एपिथेलियम की। किसकी लाइनिंग होती है? जर्मिनल एपिथेलियम की। इनर साइड में क्या होते हैं? टू टाइप्स के सेल होते हैं, सर्टोली सेल एंड जल्दी बताइए स्पर्मेटोगोनिया। क्लियर है? तो देखिए ये है सपोज आपकी क्या, आपको वो तो आपने समझ लिया था ना कि ये क्या है आपकी सर्टोली सेल है, ये क्या हो गए आपके सेल्स, इनको मैंने क्या बोल दिया? स्पर्मेटोगोनियम। क्या बोल दिया? स्पर्मेटोगोनियम। और ये क्या हो जाएंगे? ये हो जाएंगे आपके nutritive cell, that is Sertoli cell. क्या हो जाएंगे? Sertoli cell. तो ये आपके क्या हो गए? Sertoli cell. क्या इतना क्लियर हुआ? चलिए, तो इतना तो आपने देख लिया था, आगे बढ़े। अब देखिए, अब ये किसके बारे में बता रहे हैं? स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में बता रहे हैं। तो देखिए होता क्या है, स्पर्मेटोगोनिया जो होता है, क्या होता है? स्पर्मेटोगोनिया। सपोज ये क्या है? स्पर्मेटोगोनिया है, ये है स्पर्मेटोगोनिया। इस स्पर्मेटोगोनिया जो है, ये सेल है, इनमें से कुछ सेल जो होते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं किसमें? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में। किसमें? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में।
किस प्रोसेस के थ्रू, किस डिवीजन के थ्रू? तो मैं बोलूंगी माइटोसिस के थ्रू। किसके थ्रू? माइटोसिस के थ्रू। तो स्पर्मेटोगोनिया क्या करते हैं? माइटोसिस करते हैं और कुछ प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाते हैं। क्लियर है? अब आप पूछोगे मैम इसका प्लॉइडी क्या होगी, तो मैं बोलूंगी टू एन होती है। तो इसकी क्या होगी जल्दी बताइए, एन या टू एन? टू एन होगी, क्योंकि यहां पर क्या हुआ है? माइटोसिस। क्या हुआ है? माइटोसिस। अब यही प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट कन्वर्ट होगी किसमें, जल्दी बताइए, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में। किसमें? सेकेंडरी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो है वो क्या करेगी? पहला मियोटिक डिवीजन शो करेगी और कन्वर्ट होगी किसमें? सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। तो यहां पर क्या होगा? मियोसिस वन और कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में। क्या क्लियर है? तो यहां पर बन गए सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। अगर पूछा जाए कि इनकी प्लॉइडी क्या होगी, तो यहाँ पर मियोसिस हुई है तो इसकी प्लॉइडी क्या होगी जल्दी बताइए, एन होगी। कैसे होंगे? हैप्लॉइड। क्लियर है? यही स्पर्मेटोसाइट क्या करेंगे? मियोसिस टू करेंगे। क्या करेंगे? मियोसिस टू करेंगे और बनाएंगे स्पर्मेटिड। क्या बनाएंगे? स्पर्मेटिड। तो यहाँ पर हो रहा है मियोसिस टू, ओके। और यहाँ पर क्या बनेगा जल्दी बताइए, यहाँ पर बनेंगे स्पर्मेटिड्स। क्या बनेंगे? स्पर्मेटिड्स। क्या बनेंगे? स्पर्मेटिड्स, ठीक है। और इनका भी क्या होगा? प्लॉइडी एन होगी। क्या होगी? एन। तो यहां पर क्या बन गए? स्पर्मेटिड्स बन गए। क्या बन गए? स्पर्मेटिड्स, ठीक है। तो ये बन गए आपके स्पर्मेटिड। क्या बन गए? स्पर्मेटिड, ठीक है। तो ये स्पर्मेटिड जो है, अब इन स्पर्मेटिड्स में क्या होगा? स्पर्मियोजेनेसिस होगी। क्या होगी? स्पर्मियोजेनेसिस। तो ये शो करेंगे स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मियोजेनेसिस और क्या बनाएंगे? जेनेसिस। और क्या बनाएंगे जल्दी बताइए? स्पर्मेटोजोआ। क्या बनाएंगे? स्पर्मेटोजोआ। तो ये क्या बन गए जल्दी बताइए? स्पर्मेटोजोआ। तो ये बन गए आपके स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटोजोआ की प्लॉइडी क्या होगी? स्पर्मेटोजोआ की प्लॉइडी क्या होगी जल्दी बताइए? इसकी प्लॉइडी होगी एन। क्लियर है? क्या होगी? एन। अब यही स्पर्मेटोजोआ जो है वो क्या करते हैं? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से एम्बेडेड होते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में एम्बेडेड होते हैं, वहां से न्यूट्रिशन लेते हैं और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से बाहर निकल जाते हैं। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? स्पर्मिएशन। क्या बोलते हैं?
फिर से समझाती हूँ। ये स्पर्मेटोजोआ जो बने ये क्या करते हैं, सर्टोली सेल में एम्बेडेड हो जाते हैं, धंस जाते हैं और वहां से क्या लेते हैं, न्यूट्रिशन को लेते हैं। वहां से न्यूट्रिशन लेकर ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को छोड़कर बाहर निकल जाते हैं। क्लियर है? तो एम्बेडेड होकर बाहर निकलने वाली प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पर्मिएशन। क्या बोलते हैं? स्पर्मिएशन। क्या क्लियर है? क्या आपको क्लियर है? जल्दी बताइए। तो इतना समझ में आया। तो यहां से लेके यहां तक की प्रोसेस को हम स्पर्मेटोजेनेसिस बोलते हैं और स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ का बनना इज कॉल्ड स्पर्मियोजेनेसिस। और बाद में आती है बात स्पर्मिएशन की। तो स्पर्मिएशन का मतलब होता है कि जो स्पर्मेटोजोआ बने थे उन्होंने न्यूट्रिशन लिया सर्टोली सेल से और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से बाहर निकल गए। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? स्पर्मिएशन। क्या इतना क्लियर हुआ? पक्का? अब देखिए यहां पर क्या बोल रहे हैं, spermatogonia they are the male germ cells that produce the primary spermatocyte. तो इन मेल जर्म सेल ने क्या बनाया? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाया। क्या बनाया? Primary spermatocyte. अब ये प्राइमरी जो स्पर्मेटोसाइट है ये क्या करेगी, जल्दी बताइए, मियोटिक डिवीजन करेगी और क्या बनाएगी? सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बन गया। सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो है किसमें कन्वर्ट होगा? स्पर्मेटिड्स में। क्लियर है? मतलब मियोसिस टू होगा। यहाँ पर देखिए मियोसिस टू हुआ, स्पर्मेटिड्स बन गए। लेटर ऑन स्पर्मेटिड्स मेटामॉर्फोसिस होती है। इनमें क्या होती है? मेटामॉर्फोसिस। मेटामॉर्फोसिस होकर यही किसमें कन्वर्ट होते हैं? मेल गैमीट में, जिसे हम स्पर्मेटोजोआ बोलते हैं। तो ये मेटामॉर्फोसिस हुई और यही किसमें कन्वर्ट हो गए, किसमें हुए जल्दी बताइए, स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म में। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर है? अब देखिए सर्टोली सेल जो होती है refer to as a nurse cell, clear है, on the testis. Sertoli cell को हम क्या बोलते हैं? नर्स सेल भी बोलते हैं और सस्टेंटाकुलर सेल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सस्टेंटाकुलर सेल। मैम क्यों? क्योंकि ये नर्स सेल, नर्स का काम क्या होता है आप बताइए? एक हॉस्पिटल में नर्स होती है तो वो क्या करती है? पेशेंट की टेक केयर करती है, है ना, उनका ध्यान रखती है, उनको फूड प्रोवाइड करती है, जो भी उनको न्यूट्रिशन चाहिए वो प्रोवाइड करती है। तो वैसे ही यहाँ पर इनको नर्स सेल नाम क्यों दिया है? क्योंकि ये क्या कर रहे हैं, जो स्पर्मेटिड्स हैं, ठीक है, जो मैं यहाँ बोलूँ पूरा जो स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस है, स्पर्म बन रहे हैं, उनको क्या प्रोवाइड कर रही है? न्यूट्रिशन। इसलिए हम इन्हें नर्स सेल या सस्टेंटाकुलर सेल भी कहते हैं। क्या क्लियर है? अब देखिए ये क्या कर रहे हैं, बिकॉज इन्होंने बोला नर्स सेल बोल रहे हैं क्योंकि ये क्या नरिश कर रही है, किसको? जर्म सेल को। किसको? जर्म सेल को। यही जर्म सेल आगे चल के क्या बनाएंगे? स्पर्म बनाएंगे। क्या बनाएंगे? स्पर्म। क्या क्लियर है? Just adjacent to seminiferous tubule there are large polygonal cells referred to as Leydig cell. ठीक है, तो लिडिक सेल क्या होते हैं मैं बताती हूँ। सपोज ये है, ये क्या है, एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ये दूसरा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। इन दोनों सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बीच वाला स्पेस इज कॉल्ड, जल्दी बताइए, इंटरस्टिशियल स्पेस। क्या बोलते हैं इनको? Interstitial space. इस इंटरस्टिशियल स्पेस में पॉलीगोनल टाइप ऑफ, अ, मतलब पॉलीगोनल शेप के सेल्स प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, लेडिक सेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Leydig cell. यही लेडिक सेल तो एंड्रोजन को बनाते हैं, यही लेडिक सेल तो मेल सेक्स हार्मोन को बनाते हैं। क्या क्लियर हुआ? चलिए, तो उन्होंने क्या बोला है कि यही क्या करते हैं, interstitial cell which produce testosterone, जो कि क्या है, मेल हार्मोन है। क्लियर है? टेस्टोस्टेरोन द मेल हार्मोन। क्या क्लियर है? इतना समझ में आया तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आगे बढ़े। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये बोल रहा है what is spermatogenesis, briefly describe the process of spermatogenesis. मैं ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, लास्ट क्वेश्चन में पूरा आपको ये समझा दिया है। यहाँ देखिए, मैं यहाँ क्या मैंने आपको ये पूरा समझा दिया है, तो यही पूरा का पूरा आंसर कहाँ जाएगा, इस वाले क्वेश्चन में। ठीक है, तो यहीं पर क्या होगा, यही वाले इसमें इसका आंसर चला जाएगा। तो ये मैंने पूरा एक्सप्लेन कर ही चुकी हूँ, इवन प्लॉइडी भी बता दी है, तो यहाँ पर इसका आंसर ये मिला। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, इस आंसर में जल्दी से लीजिए। चलिए अब आगे बढ़े। अब देखिए, हटा दूं, क्या बोल रहा है, phenomena of sperm production from the immature germ cell, है ना। ये क्या बोल रहा है, स्पर्मेटोजेनेसिस क्या है, एक फिनोमेना है जिससे क्या है, किसका प्रोडक्शन करते हैं, स्पर्म का। किससे करते हैं, इमैच्योर जर्म सेल से, है ना। Males is termed as spermatogenesis, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, स्पर्मेटोजेनेसिस। ठीक है, कहाँ होती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में होती है। कहाँ होती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में होती है। और ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कहाँ होते हैं, इनसाइड द टेस्टिस। कहाँ होते हैं, टेस्टिस के अंदर होते हैं। कहाँ होते हैं, टेस्टिस के अंदर। क्या क्लियर है, पक्का? चलिए और आगे क्या बोल रहे हैं, in this process a diploid male germ cell, पहले ही बोल दिया था कि मेल जर्म सेल या स्पर्मेटोगोनिया कैसे होते हैं, ये लिखा ना देखो, और स्पर्मेटोगोनियम कैसे होते हैं, डिप्लॉइड एंड लार्ज होते हैं, बड़े होते हैं साइज में, to form a diploid primary spermatocyte. ये क्या बनाते हैं, डिप्लॉइड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाते हैं। क्यों? क्योंकि स्पर्मेटोगोनियम ही क्या करते हैं, माइटोसिस करके क्या बनाते हैं, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाते हैं। क्या बनाते हैं, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। तो इनका जो प्लॉइडी है वो भी क्या होगी, सेम होगी, क्योंकि यहाँ पर माइटोटिक डिवीजन हुआ है। क्या क्लियर है? अब देखिए क्या बोल रहा है, Which in turns goes through a first meiotic division. A primary spermatocyte ने अपना पहला, अपने जीवन का पहला मियोटिक डिवीजन किया और मियोसिस की, और क्या बनाया जल्दी बताइए। इस मियोसिस को हम रिडक्शनल डिवीजन बोलते हैं, और दो इक्वल हैप्लॉइड सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनाई, है ना। तो भाई एक सेल है, एक सेल में मियोसिस होगी तो दो बनेगा, फिर फर्दर मियोसिस होगी मियोसिस टू, तो दो से कितने बनेंगे, चार बनेंगे। ये तो मैंने तभी तो स्पर्मेटिड कितने बनाए थे, चार, सही सोचा आपने। चलिए तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ देखिए spermatocyte each further undergo second meiotic division. अब यही सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो है, दो स्पर्मेटोसाइट बनी, दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनी, दोनों स्पर्मेटोसाइट जो है वो मियोसिस टू करेगा और क्या बनाएगा, स्पर्मेटिड्स। और कितने बनेंगे, चार। कितने बनेंगे, चार। तो यहाँ पर देखिए क्या किया इन्होंने, meiosis two for the further formation of two equal haploid spermatids. तो यहाँ पर क्या बनेंगे, इक्वल स्पर्मेटिड हैप्लॉइड बनेंगे। कैसे बनेंगे, हैप्लॉइड बनेंगे, और क्या बनेंगे, स्पर्मेटिड्स। क्या क्लियर है? तो यहाँ पर देखिए इन्होंने क्या लिखा, टू इक्वल। तो टू इक्वल का मतलब ये मत सोच लेना मैम आप तो चार बोल रहे हो यहाँ, भाई दो स्पर, दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है ना, तो एक से दो बनेंगे, एक से दो बनेंगे। तो यहाँ इन्होंने टू बोलने का मतलब है कि ये एक का ही बात कर रहे हैं। एक सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो है वो क्या कर रही है, सेकेंड मियोसिस कर रही है और दो इक्वल हैप्लॉइड स्पर्मेटिड्स बन रही है। क्लियर है? बट दोनों करेगी ना, तो दोनों करेगी तो कितने बनेंगे, चार बनेंगे ना। क्या समझ में आया, क्या यहाँ पर आया या नहीं, बताइए जल्दी। आया ना? चलिए चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। ओके, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। बहुत तेज है, बहुत फास्ट है आप, मैं आगे बढ़ सकती हूँ। चलिए आपकी बातें मेरे को सुनाई दे रही है कि नहीं मैम, जल्दी जल्दी और फास्ट कराओ। चलिए तो देखिए हैप्लॉइड स्पर्मेटिड जो है ये क्या बनाते हैं, जल्दी बताइए। Formed from a diploid spermatogonium. जो हैप्लॉइड स्पर्मेटिड है वो किससे बने हैं, डिप्लॉइड स्पर्मेटोगोनियम से बने हैं। The spermatid hence produced alter to form spermatozoa, मतलब sperm, through the process of spermiogenesis. क्या मैंने समझाया था आपको कि स्पर्मेटिड स्पर्मेटोजोआ में कन्वर्ट होती है और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, स्पर्मियोजेनेसिस। क्या बोलते हैं, स्पर्मियोजेनेसिस। तो इतना समझ में आया क्या? यहाँ पर बैठ गया, यहाँ से तो नहीं निकला है पक्का ना सबके? चलिए तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके आगे बढ़े। अब देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। ये क्या बोल रहा है, name the hormones involved in regulation of spermatogenesis. तो कौन कौन से हार्मोन रेगुलेट करते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस को, जल्दी तो बता दीजिए भाई। अपना कौन सा हार्मोन होगा, एफएसएच। कौन होगा? एफएसएच। क्लियर है? क्यों? क्योंकि वो सर्टोली सेल पे काम करता है, एफएसएच, एलएच एंड जल्दी बताइए एंड्रोजन। क्या क्लियर है? चलिए तो आगे बढ़े। देखिए क्या बोल रहा है, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन मतलब क्या? एलएच। क्या होता है? एलएच। क्लियर है? गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन जिसे हम जीएनआरएच बोलते हैं, क्या क्लियर है? तो देखिए luteinizing hormone it serve as a Leydig cells triggered synthesis and secretion of androgen. अब इन्होंने क्या बात बोल दी मैम, आप समझा दीजिए। तो देखिए होता क्या है, आपकी जो आ, क्या बोलते हैं रिलीजिंग हार्मोन होते हैं, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन होते हैं, यहाँ कहाँ से निकलते हैं? इधर से निकलते हैं मैम, हाइपोथैलेमस से निकलते हैं। कहाँ से निकलते हैं? हाइपोथैलेमस से। ये हाइपोथैलेमस से रिलीजिंग हार्मोन जाते हैं किसके पास? ऐसे ऐसे चल के जाते हैं पिट्यूटरी के पास, और पिट्यूटरी से बोलते हैं तुम्हें कुछ याद है, तुम्हें कुछ तो याद होगा, प्यूबर्टी आ गई है, तुम्हें काम नहीं करना क्या? तो बोलते हैं क्या काम करना है? अरे तुम स्टिमुलेट, भाई स्टिमुलेट करने का काम कर रहा है ना ये, ऐसे बातें करके उनको मनाने वाला काम है, स्टिमुलेटिंग काम। तो अब ये जो हार्मोन होते हैं जैसे एफएसएच और एलएच, ये है स्टिमुलेटिंग हार्मोन। क्या हो गए? Stimulating hormone. ये स्टिमुलेटिंग हार्मोन अब एलएच जाएगा चौड़ के, है ना, चौड़ा होके जाएगा कि अरे लेडिक सेल सुनो, मैं तुम्हारे ऊपर काम करूंगा और तुम एक काम करो, क्योंकि अब प्यूबर्टी आ गई है तो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर भी दिखाना ज़रूरी है, और क्या दिखाना ज़रूरी है? स्पर्मेटोजेनेसिस करना ज़रूरी है। तो तुम क्या काम करो, तुम बनाओ एंड्रोजन या टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, ट्रिगर्ड कर रहा है synthesis and secretion of androgen, है ना। क्या मैंने गलत बोला? क्या कुछ गलत बोला? चलिए अब देखिए gonadotropin releasing hormone, it is a hypothalamic hormone. क्या मैंने कुछ और बोला था? मैंने तो यही बोला था ना कि ये क्या होता है, हाइपोथैलेमिक हार्मोन होता है। ये पहले भी प्रेजेंट होता है बट प्यूबर्टी पे इसका अमाउंट इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है इधर, कहाँ गया? Secreted at the age of puberty, acting at the anterior pituitary. कहां पर काम करता है? एंटीरियर पिट्यूटरी पे काम करता है, और वहां से क्या निकलवाता है? एलएच एंड एफएसएच, ठीक है। तो देखिए पिट्यूटरी ग्लैंड एंड स्टिमुलेटिंग, मैंने अभी बोला था कि स्टिमुलेट करता है, स्टिमुलेट करता है, हाँ, and secretion of LH and FSH. मैंने कुछ अलग नहीं बोला, मैंने यही सब कुछ बोला है, ठीक है। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट तो ले लीजिए जल्दी फटाफट। चलिए आगे बढ़े, क्या आपकी परमिशन है क्या? चलिए अब आ गया क्या, फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। क्या मैंने सारे हार्मोन के बारे में डिस्कस किया था ये? चलिए फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन जिसे हम एफएसएच भी बोलते हैं, ये किस पे काम करेगा? सर्टोली सेल पे। क्या मैंने ये पहले ही बोल दिया था कि ये किस पर काम करता है? सर्टोली सेल पर। और क्या करता है? Secretion of factors which aid in the स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस, स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस, ठीक है। और ये क्या कराता है? ये स्टिमुलेट कराता है कि तुम स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस को कराओ। किससे बोलता है? सर्टोली सेल से। क्लियर है? पक्का समझ में आया? अब देखिए androgen, it triggers inhibin production, regulation and regulating the spermatogenesis process, ठीक है भाई, ये बॉस है, बॉस, ठीक है, ये बोलेगा सब कुछ यहाँ पर मेरा चलेगा, मैं सब कुछ रेगुलेट करूंगा, मैं सबको क्या करूंगा, ऑर्डर दूंगा, ठीक है। तो एंड्रोजन क्या है यहाँ पर? इनहिबिन प्रोडक्शन रेगुलेशन, है ना, ये किसको प्रोड्यूस करता है और किसको रेगुलेट करता है भाई जल्दी बताइए। ये रेगुलेट करता है स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस को। किसको? स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस को। क्या क्लियर हुआ? पक्का समझ में आया? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट तो ले लीजिए, जल्दी फटाफट, इतना देर नहीं करते यार। चलिए आगे बढ़े क्या, अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट बोल रहे हैं डिफाइन स्पर्मियोजेनेसिस एंड स्पर्मिएशन। ये भी मैम आपने सब कुछ एक ही क्वेश्चन में पढ़ा दिया है, इतने सारे क्वेश्चन डालने की ज़रूरत क्या थी? अरे भाई मेरे को डालने की ज़रूरत पड़ गई क्योंकि ये ncert के क्वेश्चन है, नहीं तो आप बोलते हैं शिवानी मैम ने ना ncert के सॉल्यूशंस नहीं कराए, ncert के क्वेश्चंस नहीं कराए। मैं तो एक ही क्वेश्चन में सारे क्वेश्चन करा दे रही हूँ, फिर भी आपके लिए, है ना, आपकी तसल्ली के लिए मैं सारे क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। क्या क्लियर है? तो स्पर्मियोजेनेसिस क्या होता है जल्दी बता दीजिए भाई। स्पर्मेटिड से, स्पर्मेटिड्स जो कि कैसे होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। कैसे होते हैं? हैप्लॉइड। इससे क्या बनता है? इससे बनते हैं स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटोजोआ। इसी प्रोसेस को तो मैम, इसी प्रोसेस को तो स्पर्मियोजेनेसिस बोला है। आप भूल गई हमें याद कराकर, ऐसे कैसे काम चलेगा, है ना। इसी को क्या बोला? स्पर्मियोजेनेसिस। क्या क्लियर है? क्या क्लियर है आपको? चलिए अब बोल रहे हैं स्पर्मिएशन क्या, मैंने ये भी समझा दिया था। अब यहाँ पर क्या बन गया, ये बन गया आपके स्पर्मेटोजोआ, है ना। तो यही Sertoli cell, sorry seminiferous tubule के अंदर सर्टोली सेल्स भी प्रेजेंट थी, जो क्या करती थी, नरिशमेंट प्रोवाइड करती थी। सपोज ये सर्टोली सेल है, ये क्या है, सर्टोली सेल है। क्लियर है? ये क्या है, सर्टोली सेल। तो यहाँ पर ये आया, इससे एम्बेडेड हुआ और यहाँ पर देखिए ये एम्बेडेड हो गया। एम्बेडेड होके यहाँ से इससे नरिशमेंट निकल, निकल गया बाहर, कहाँ, सर्टोली सेल से बाहर निकल गया। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, स्पर्मिएशन। क्या बोलते हैं, स्पर्मिएशन। क्या मैंने दोनों चीज समझा दी थी पहले, जल्दी बताइए। तो ये क्या है आपका, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। ये क्या है आपका, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। सेमिनिफेरस Seminiferous tubule. क्या क्लियर है? तो जल्दी से तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, जल्दी फटाफट, इतनी देर नहीं करनी। चलो आगे बढ़े। अब देखिए क्या हो गया, स्पर्मियोजेनेसिस क्या होता है? It is the phenomena of the transformation of non motile spermatids. Spermatid non motile ही थी ना, दिख रही थी। क्या मैंने उसमें फ्लैजेला बनाया? क्या कोई मोटाइल स्ट्रक्चर बनाया? ना। क्या मैंने स्पर्मेटोजोआ में मोटाइल स्ट्रक्चर बनाया था? हाँ मैम, क्या बात करते हो, ऐसा तो बनाया था। तो ये क्या है, फ्लैजेला है ना, है ना, ये स्पर्म है ना, तो इसमें क्या प्रेजेंट है, फ्लैजेला। तो ये क्या हो जाएगा, मोटाइल। क्या हो जाएगा, मोटाइल। तो उन्होंने क्या बोला, transformation of non motile spermatids to the motile spermatozoa. किसमें कन्वर्ट हो गया, किसमें हुआ, जल्दी बताइए। नॉन मोटाइल स्पर्मेटिड से मोटाइल स्पर्मेटोजोआ में। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, स्पर्मियोजेनेसिस। क्या क्लियर है? वहीं पर हम स्पर्मिएशन की बात करें तो स्पर्मिएशन क्या होता है, phenomena where mature spermatozoa are released from the Sertoli cell. क्या मैंने बोला था, सर्टोली सेल से रिलीज करके in the lumen of seminiferous tubule to the testis, मतलब कहाँ गया, टेस्टिस में। क्या क्लियर हुआ? इसको हम क्या बोलते हैं, स्पर्मिएशन। क्या समझ में आया नहीं? तो क्या मैं हटा सकती हूँ इसे? क्या आपको सब कुछ क्लियर है? क्या आपके पेट में दर्द तो नहीं हो रहा? क्या आपके सर में दर्द तो नहीं है? तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और मैं इसको रिमूव करती हूँ। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन बोल रहा है draw a label diagram of sperm. ओ भाई, स्पर्म का लेबल डायग्राम करना है, चलो बना देते हैं, क्या दिक्कत है उसमें। मैडम अब तो सब हम प्रो हो गए, तो थोड़ा छोटा सा बना लेते हैं ना। कभी कभी आपको गुस्सा आती है क्या? क्या आपको कभी गुस्सा आती है? कैसी बात कर रहे हो मैम आप, गुस्सा कोई दिखाता है क्या? कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है क्या? कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है क्या? मैम ये क्या बना दिया आपने, ये क्या बना दिया? ये है आपका स्पर्म। क्या है? स्पर्म, ठीक है। तो ये हेड रीजन हो गया इसका, ये क्या हो गया, हेड रीजन, ये नेक हो गई, ये इसका मिडिल पीस हो गया, और ये क्या हो गया, ये मिडल पीस, और ये हो गई टेल। क्या क्लियर है? क्या क्लियर है? यहाँ पर होता है प्रेजेंट न्यूक्लियस। क्या होता है? न्यूक्लियस। ये क्या है जल्दी बताइए? ये है एक्रोसोम। क्या है? एक्रोसोम, ठीक है। और मैम मिडल पीस में प्रेजेंट होते हैं क्या बताइए? स्पाइरली अरेंज माइटोकॉन्ड्रिया। क्या होते हैं? स्पाइरली अरेंज माइटोकॉन्ड्रिया। यहाँ पर क्या होते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया। कैसे? स्पाइरली अरेंज। क्या बड़ा सा बनाऊं थोड़ा सा, है ना, मजा नहीं आ रहा यार। चलिए थोड़ा सा बड़ा बना लेती हूँ। यार ये क्या हो रहा है इसको, ये क्या बना दिया मैम आपने? थोड़ा समझाने के लिए ऐसे ही बनाना पड़ रहा है मुझे, थोड़ा सा बस, थोड़ा सा सब्र रख लो। हाँ मैम इतना तो है हम में, है ना? नहीं है तो अच्छी बात नहीं है। यहाँ पर प्रेजेंट होंगे ऐसे स्पाइरली अरेंज्ड, क्या होंगे जल्दी बताइए? माइटोकॉन्ड्रिया, जिसको हम नेवनकन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेवनकन। क्या क्लियर है? क्या आपको क्लियर हुआ? बताइए जल्दी बताइए। अरे बताओ भाई। चलो तो ये है हेड रीजन। क्या है? Head region. ये क्या है? नेक। क्या है? नेक। ये है मिडल पीस। क्या है? Middle piece. और ये क्या है? ये है टेल। क्या है? टेल। और टेल किससे बनी हुई है? फ्लैजिला से। किससे? फ्लैजिला से। और अगर मैं पूछूं इसमें कौन सा अरेंजमेंट होता है, तो नाइन प्लस टू अरेंजमेंट। क्या बोल दिया मैडम आपने? आप सेल जब पढ़ा था आपने, जब सेल चैप्टर पढ़ा था इलेवेंथ में, तो आप वहाँ पे सेंट्रियोल पढ़ रहे थे, आपने सीलिया एंड फ्लैजिला पढ़ा था, तो आपने पढ़ा होगा वहाँ पर कि सीलिया फ्लैजिला में क्या होता है। क्या कुछ याद है? आपने पढ़ा होगा कि फ्लैजिला में नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है। नाइन जो माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं वो कहाँ पर होते हैं जल्दी बताइए? पेरीफेरी पर होते हैं। जो दो होते हैं वो कहाँ पर होते हैं? सेंटर में होते हैं। तो यही वाला अरेंजमेंट किस में प्रेजेंट होता है? फ्लैजिला या स्पर्म की टेल में। क्या क्लियर है जल्दी बताइए। ये क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। ये क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया।
जो कि क्या देते हैं इसको? एनर्जी। क्यों? क्योंकि इसको क्या करना है? मूव करना है, करना है कि नहीं? ये क्या देता है इसको? Energy, provide energy for motility, for motility. क्या इतना क्लियर हुआ? क्या आपको इतना क्लियर है? आप बताइए। ये जो नेक पार्ट है यहाँ पर प्रेजेंट होता है सेंट्रियोल। क्या होता है? सेंट्रियोल। और अब भी बोला सेंट्रियोल में कैसा अरेंजमेंट होता है? नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट। क्या होता है? नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट। ये है न्यूक्लियस। क्या है? न्यूक्लियस, ठीक है। और ये जो आगे वाला पार्ट है इसे हम कहते हैं एक्रोसोम। क्या कहते हैं? एक्रोसोम, जिसके अंदर क्या होते हैं? हाइड्रोलिटिक एंजाइम। क्या होते हैं? Hydrolytic enzyme. क्या इतना क्लियर हुआ आपको? पक्का समझ में आया? ये माइटोकॉन्ड्रिया का स्पाइरल अरेंजमेंट को हम बोलते हैं निविनकन। क्या बोलते हैं? निविनकन। क्या क्लियर है? चलिए तो स्क्रीनशॉट तो ले लीजिए जल्दी से, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। और थोड़ा सा इसको ऐसा कर दूं तो थोड़ा सा आपको फ्लैजेला जैसा लगेगा, ये लो, ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। आगे बढ़े क्या? चलिए अब देखिए, ओके ये तो हो चुका है। What are the major components of seminal plasma? बताइए क्या है सेमिनल प्लाज्मा के कंपोनेंट्स? तो वही सारे कंपोनेंट्स होंगे जो किसके हैं, जल्दी बताइए, आपकी ग्लैंड्स के, एसेसरी ग्लैंड्स के, एंड प्लस क्या होंगे इसमें? स्पर्म्स होंगे। क्या होंगे? स्पर्म। तो सेमिनल फ्लूइड होगा इसमें, है ना, काउपर्स ग्लैंड जो होता है उसका लुब्रिकेशन वाला फ्लूइड होगा, प्लस प्रोस्टेट ग्लैंड का सिक्रीशन होगा, क्लियर है, मतलब इसमें प्रोस्टाग्लैंडिन्स और कैल्शियम, फ्रक्टोज, ये सब सिट्रेट, ये सब कुछ प्रेजेंट होंगे। क्या क्लियर है? क्या पक्का बता दीजिए, क्लियर है? फिब्रिनोजन होंगे इसमें। चलिए तो आगे बढ़े, क्या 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 बोल रहा है देखिए, secretion of the accessory sex glands of male, prostate gland, seminal vesicles, bulbourethral gland. क्या मैंने कुछ अलग बोला? क्या कुछ अलग बोला? जल्दी बताइए, कुछ गलत तो नहीं सुना आपने? फिर क्या बोल रहा है, mainly composed of calcium, fructose, क्या मैंने यही बोला, एंड अदर एंजाइम्स, मतलब जैसे मैंने बोला भी फाइब्रिनोजेंस, ठीक है, ये सब क्या होते हैं इसमें प्रेजेंट होते हैं। क्या क्लियर है? चलिए बता दीजिए, क्या इतना क्लियर हुआ आपको? पक्का? जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ क्या बोलता है, what are the major function of male accessory ducts and gland. ठीक है, तो डक्ट का काम क्या होता है, जो स्पर्म फॉर्म हुए हैं टेस्टिस में उसको क्या कराना, ट्रांसपोर्टेशन का काम, उसका मैच्योरेशन का काम, उसका स्टोरेज का काम। तो याद रखो पहला क्या कर रहे हैं कि जो स्पर्म्स बने कहाँ पर, कहाँ बने जल्दी बताइए, मेल जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है जिसको हम टेस्टिस बोलते हैं उसके अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल प्रेजेंट होते हैं, वहां पर बने आपके क्या स्पर्म, किस प्रोसेस से, स्पर्मेटोजेनेसिस, तो स्पर्म बन गए। अब क्या होगा, वो स्पर्म आएंगे कहाँ पर, आपके एसेसरी डक्ट में। तो स्पर्म का ट्रांसपोर्टेशन का काम कौन कर रहा है, जल्दी बताइए, एसेसरी डक्ट। और क्या करता है, जब तक इजैकुलेशन नहीं होता यही डक्ट जो है इस स्पर्म को क्या करती है, स्टोर करके रखती है जब तक ये मैच्योर ना हो जाए। तो मैच्योरेशन भी कहाँ होती है, स्पर्म की मैच्योरेशन भी कहाँ होती है, वास डिफरेंस एंड एपिडाइडमिस में। कहाँ, तो एपिडाइडमिस और वास डिफरेंस किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, स्पर्म मैच्योरेशन एंड क्या किसके लिए, जल्दी बताइए, स्पर्म स्टोरेज के लिए। क्लियर है। वहीं पर हम किसकी बात करें, ग्लैंड्स की बात करें, तो ग्लैंड्स क्या प्रोवाइड कर रही है, उसको नरिशमेंट प्रोवाइड कर रही है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रही है। क्या क्लियर है। सीमेन का जो सेमिनल प्लाज्मा है, ठीक है, वो वाला पार्ट कौन बना रही है, यही एसेसरी ग्लैंड्स। क्या क्लियर हुआ बताइए। अब देखिए आगे बढ़े, देखिए तो मेल एसेसरी डक्ट्स जो होती है वो vasa efferentia, rete testis, vas deferens and क्या होती है, एपिडाइडमिस। तो ये क्या करती है, वासा जो इफ्रेंशिया है उसका काम क्या है, conduct sperm from the rete testis to the epididymis, है ना। तो रेटे टेस्टिस और एपिडाइडमिस के बीच में कौन प्रेजेंट है, तो ये है कौन, वासा इफ्रेंशिया। ठीक है, तो वासा इफ्रेंशिया क्या करेगी, यहाँ से लेगी, यहाँ देगी क्या, स्पर्म्स। ठीक है, तो यहाँ से उसने उठाए और कहाँ दे दिए, एपिडाइडमिस में। तो कंडक्ट करती है स्पर्म का। वहीं पर रेटे टेस्टिस क्या करती है, store sperms that are produced by seminiferous tubule. तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल ने क्या बना दिया, स्पर्म बना दिया, स्पर्मिएशन हो गई। तो ये स्पर्मिएशन हुई मतलब स्पर्म सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से बाहर निकल गए। अब ये बाहर स्पर्म कहाँ जाएंगे, बोलेंगे कोई तो हमें बता दो हमें जाना कहाँ है, तो ये कहाँ जाएंगे जल्दी बताइए, रेटे टेस्टिस में। कहाँ जाएंगे, रेटे टेस्टिस। तो रेटे टेस्टिस में क्या हो गया, स्पर्म का स्टोरेज हो गया। अब देखिए vasa deferentia conduct sperms from epididymis to the urethra, है ना। अब वासा डिफरेंस क्या करेगी, वास डिफरेंस क्या करेगी, एपिडाइडमिस से स्पर्म को लेगी और यूरेथ्रा में दे देगी, डाल देगी। क्लियर है, क्योंकि यूरेथ्रा से ही तो क्या होगा, स्पर्म का या सीमन का इजेकुलेशन होगा, ये वो बाहर निकलेंगे। क्या क्लियर है? चलिए वहीं पे एपिडाइडमिस का बात करें तो physiological maturation of sperm storage on nourishment. क्या मैंने यही बोला था कि एपिडाइडमिस का काम क्या होता है? स्पर्म के मैचुरेशन का काम यहीं पर होता है, स्टोरेज का काम यहीं पर होता है, नरिशमेंट का काम यहीं होता है। अगर इजेकुलेशन नहीं हुआ और स्पर्म बाहर नहीं गए तो ये स्पर्म यहीं पर डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। क्लियर है? समझ में आया? पक्का बताइए। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट, देर नहीं करें। अब देखिए मेल एसेसरी ग्लैंड की बात करें तो सेमिनल वेसिकल जो है वो एक्टिवेट करता है and provide energy to facilitate sperm motility after ejaculation. ठीक है, तो जो सेमिनल वेसिकल का सिक्रीशन है वो क्या करता है, इसे प्रोवाइड करता है क्या, मोटिलिटी आफ्टर इजैकुलेशन। जैसे स्पर्म बाहर निकल जाता है यूरेथ्रा से तो उसको मोटिलिटी प्रोवाइड करने का काम किसका है, सेमिनल वेसिकल के सिक्रीशन का। क्या क्लियर है? प्रोस्टेट ग्लैंड का काम क्या है, ये नरिश करता है and activate sperm and enhance the sperm motility, provide alkalinity to the ejaculate, neutralize urine acidity. ये सब काम मैं बताती हूँ क्या होता है। ये जो है पहला तो नरिशमेंट तो प्रोवाइड करेगा, क्योंकि ये सब क्या है, सेमिनल प्लाज्मा है, तो कहीं ना कहीं ये दोनों तो नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा ये क्या करते हैं जल्दी बताइए, ये एल्कलाइन मीडियम प्रोवाइड करते हैं। जो सीमेन का एल्कलाइन मीडियम होता है उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, आपकी प्रोस्टेट ग्लैंड। कौन होती है, प्रोस्टेट ग्लैंड। क्या क्लियर है? वहीं पर इजैकुलेशन को, इजैकुलेशन करना है, जो स्पर्म्स है वो यूरेथ्रा में आएंगे और यूरेथ्रा के थ्रू ही क्या आती है, यूरिन आती है, और यूरिन क्या होती है, एसिडिक। क्या होती है, एसिडिक। और अगर यूरेथ्रा में यूरिन हुई तो क्या हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगा। तो ये क्या करता है, उसे न्यूट्रलाइज करने का काम भी करता है। ठीक है, अब देखिए काउपर्स ग्लैंड या बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड की बात करें तो enhance mobility and survival potential, uh, propensity of the sperms in the genital tract of the female reproductive system, neutralize the activity of acidic female vaginal secretion. ठीक है, तो इसका काम क्या होता है मैं बताती हूँ। तो फीमेल की जो वेजाइना होती है उसका पीएच भी कैसा होता है, एसिडिक 3.53 होता है। ठीक है, तो क्या होता है, एसिडिक होता है। तो ये क्या करती है, जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है उसका जो एसिडिक मीडियम है उसे न्यूट्रलाइज करने का काम करती है। क्यों? क्योंकि अगर ये एसिडिक मीडियम रहा तो सीमेन के, सीमेन में जो स्पर्म्स है वो क्या हो जाएंगे, डैमेज हो जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। क्लियर है? तो ये क्या करती है, न्यूट्रलाइज करने का काम करती है। क्लियर है? क्या इतना समझ में आया? और क्या है बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड का काम, ये क्या करती है, पेनिस को ल्यूब्रिकेट करने का काम करती है। क्या करती है, पेनिस को ल्यूब्रिकेट करने का काम। क्या इतना क्लियर हुआ, जल्दी बताइए।
तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म होती है। हमने क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर इलेवन तक कंप्लीट कर लिए हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मतलब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से ट्वेंटी वन तक हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। क्लियर है? तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लगता है, कोई क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन समझ नहीं आया है, तो आप मुझे कॉमेंट कर दीजिएगा वही उसी वीडियो पर, तो मैं आपको उसका आंसर समझा दूंगी। क्या क्लियर हुआ? तो आई होप आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पे तो फॉलो कर रहे होंगे। अगर नहीं कर रहे तो प्लीज़ फॉलो कर लीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, दबा दीजिए, जिससे आपको सारे नोटिफिकेशन मिल जाए सारी वीडियो के। हमारी ऑफिशियल वेबसाइट भी है, that is W W dot magnet brains dot com. आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। इतना ही नहीं, हमारे कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स भी है जिसके थ्रू आप हमसे जुड़ सकते हैं, जैसे कि Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp. इन सब से हम आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। हम अवेल कराते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं इस साइड, ये है हमारे टॉप कोर्सेज जो कि हिंदी मीडियम चैनल और इंग्लिश मीडियम चैनल पर सेपरेट चलते हैं। Separate teacher Hindi medium channel पर पढ़ाते हैं, separate teacher English medium channel पर पढ़ाते हैं। बात आती है मैम, इन चैनल्स पे आप पढ़ाते क्या हो, कौन कौन से कोर्सेज जो है वो हमें अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर आपको CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और इसके साथ Vedic maths crash course and spoken English, ये सारे के सारे कोर्सेज आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ हंड्रेड परसेंट फ्री में मिलते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, ये सारे के सारे कोर्सेज आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ हंड्रेड परसेंट फ्री में मिलते हैं। अब आपको शिक्षा लेने के लिए कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। तो जुड़े रहिए Magnet Brains से और मुझसे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.